हम सब चाहते हैं कि हमारी स्किन बहुत ब्यूटीफुल हो, स्पॉटलेस हो, लेकिन आजकल के इसी बिजी शेड्यूल में हमें समय नहीं मिलता है कि हम अपनी स्किन का सही तरीके से ध्यान रख सकें। ध्यान न रखने की वजह से स्किन संबंधी कई तरह की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। उन्हीं में से एक है pigmentation, यानी कि झाइयाँ, जिसे melasma के नाम से भी जानते हैं। फ्रेंड्स, आज का मेरा यह वीडियो इसी गहरी समस्या से संबंधित है, जिसमें न केवल आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि यह क्यों होता है, बल्कि इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए जो उपाय होते हैं, बहुत ही आसान सा तरीका भी बताऊंगी। तो देर किस बात की, चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। Let's get started. Hey guys, welcome back to my channel Ritu Kashyap Riit. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी RKR फैमिली का हिस्सा बन जाइए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक भी कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं melasma यानी कि झाइयों की, और यह एक ऐसी समस्या है जो जिद्दी दाग बनकर आते हैं और जल्दी वापस जाने का नाम नहीं लेते हैं। Pigmentation, hyperpigmentation या झाइयाँ, ये ऐसी स्किन प्रॉब्लम है जिससे चेहरे पर काले गहरे धब्बे नजर आते हैं। यह एक ऐसी स्थिति है जिसकी वजह से चेहरे की रंगत फीकी पड़ जाती है। कुछ लोग बहुत ही महंगे ट्रीटमेंट लेते हैं और कई महंगे महंगे प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं ताकि ये झाइयाँ कम दिखें। इन सब के बावजूद धूप या पोषण की कमी से ये फिर से बढ़ने लगते हैं। प्रदूषण, टेंशन, फास्ट फूड हमारी लाइफ स्टाइल का हिस्सा बन चुके हैं और इन सब का असर हमारी स्किन पे दिखता है। महंगे ट्रीटमेंट लेने के बजाय अगर अपने स्किन की सही तरीके से देखभाल की जाए, उन्हें पोषित किया जाए, सही आहार लिया जाए और होम रेमेडीज़ को अपनाया जाए, जो आज मैं आपको बताने वाली हूँ, तो ये झाइयाँ बहुत आसानी से दूर भी हो जाएगी और हमारे पैसे भी बर्बाद नहीं होंगे। आज मैं जो होम रेमेडीज़ बताने वाली हूँ उसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए आलू। आलू से चेहरों की जो भी समस्या है वो सब कम हो जाती है। चेहरे पर आलू का फेस पैक या आलू का फेस मास्क लगाने से त्वचा संबंधी सारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है, क्योंकि आलू में फाइबर, कैल्शियम, पोटेशियम, विटामिन बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये स्किन को निखारने के साथ-साथ दाग, धब्बे, झुर्रियों को दूर करने में मदद करता है। चेहरे पर आलू का रस लगाने से जितने भी तरह के दाग धब्बे होते हैं वो बहुत आसानी से हट जाते हैं। इसलिए आज के होम रेमेडीज़ में हम आलू का इस्तेमाल करेंगे। चेहरे पर ग्लो बनाए रखने के लिए, pigmentation से छुटकारा पाने के लिए आज मैं यहाँ पे ले रही हूँ आलू का रस। उसके लिए हमें आलू को पहले कद्दूकस कर लेना है और इसे छन्नी की मदद से छान कर इसका रस निकाल लेना है। तो यहाँ पे मैंने छन्नी की मदद से छान कर इसका रस निकाल लिया है और इस रस से एक बहुत ही मैजिकल होम रेमेडी तैयार होगी, जिससे melasma यानी कि hyperpigmentation से हमें छुटकारा मिलेगा। चेहरे से जुड़ी हर समस्या के लिए आलू का रस फायदेमंद है, चाहे वह डार्क सर्कल्स की बात हो, स्किन एजिंग की बात हो या किसी भी तरह के एकने की बात हो। आलू हर तरह की स्किन प्रॉब्लम में हेल्प करता है। नेक्स्ट मैं ले रही हूँ कर्ड यानी कि दही। दही में मौजूद लैक्टिक एसिड जो त्वचा में मृत कोशिकाओं को हटाती है, इससे झुर्रियों और एजिंग की समस्या भी कम होती है। लैक्टिक एसिड स्किन को सॉफ्ट बनाने का काम करती है। पिंपल्स और डार्क सर्कल्स की समस्या भी चेहरे पर दही लगाने से कम हो जाती है। तो आज इस होम रेमेडी में मैं दही को मिक्स करूंगी ताकि हमारी जो pigmentation की समस्या है वह कम हो जाए। गर्मियों में सनबर्न से स्किन झुलस जाती है और इसमें दही बहुत ही राहत देता है। वह हमारे डार्क सर्कल्स को भी दूर करने में बहुत हेल्प करता है। इस होम रेमेडी को तैयार करने के लिए नेक्स्ट मैं ले रही हूँ संतरे के छिलके, क्योंकि संतरे के छिलके स्किन से जुड़ी कई तरह की समस्याओं को कम करने में हमारी मदद करते हैं। इसमें होता है विटामिन सी और फाइबर, जो कि बहुत सारी तरह की स्किन की समस्याओं को हटाने में हमारी हेल्प करते हैं। इन छिलकों को साफ करके हम अपने स्किन की होम रेमेडी जो तैयार कर रहे हैं उसके लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। संतरे के छिलकों में सेहत और सुंदरता दोनों का ही राज है। संतरे के छिलकों को मैंने अच्छे से सुखा लिया है बहुत पहले से और इसे अब मैं मिक्सर ग्राइंडर में पीस कर इसका एक महीन पेस्ट तैयार कर लूँगी। और जब यह पाउडर की फॉर्म में मुझे मिल जाएगा उसके बाद इसे मैं होम रेमेडीज़ में मिक्स करके बहुत अच्छा सा एक फेस पैक तैयार करूंगी। हमारी स्किन को संतरे के छिलकों से कई तरह के फ़ायदे मिलते हैं। अगर हम चाहें तो संतरे के छिलकों को सुखाकर उन्हें पीस कर उससे पाउडर फॉर्म में तैयार करके स्टोर करके काफ़ी दिनों तक रख सकते हैं और अलग-अलग तरह के फेस पैक में उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे कई तरह की हमारी स्किन की जो प्रॉब्लम है उन्हें सॉल्व करने में हमें हेल्प मिल सकता है। नेक्स्ट मैं ले रही हूँ बेसन, क्योंकि बेसन स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। पिंपल्स की प्रॉब्लम हो या फिर डेड सेल्स को हटाना हो, ऑयली स्किन को कंट्रोल करना हो या टैन को ठीक करना हो या फिर रूखी त्वचा को हाइड्रेट करना हो, हर चीज़ में स्किन से जुड़ी हुई हर प्रॉब्लम में बेसन का बहुत बड़ा रोल है। pigmentation की समस्या बहुत ही गहरी समस्या है, तो इस समस्या को दूर करने के लिए नेक्स्ट मैं ले रही हूँ हल्दी, क्योंकि हल्दी हमारी सुंदरता को बढ़ाने में बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होता है। हल्दी में होता है एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लामेटरी के गुण, जो त्वचा की लालिमा को शांत करने में, दाग धब्बों को कम करने में, त्वचा को ग्लोइंग बनाने में और एक्ने की प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाने में प्रभावशाली होता है।
चेहरे की झाइयों को अगर हमें 5 डेज़ में कम करना है तो उसके लिए मैं नेक्स्ट ले रही हूँ गुलाब जल। एक शोध के अनुसार बताया गया है कि गुलाब के अर्क में स्किन वाइटनिंग के गुण होते हैं। यह हमारे स्किन को ठंडक भी देता है। स्किन ब्लीचीनेस यानी कि काले व लाल रंग के पैच को दूर करने में भी यह हेल्प करता है। साथ ही यह ग्लो को भी बहुत ज़्यादा बढ़ाता है। इन सभी मैजिकल इंग्रेडिएंट्स को मिला करके मैंने एक बहुत ही अच्छा सा स्मूथ पेस्ट तैयार कर लिया है, जिसमें मैंने एक चम्मच मिलाया पोटैटो जूस और साथ ही उसमें मिलाया एक बड़ा चम्मच मैंने कर्ड यानी कि दही, उसमें मिलाया मैंने संतरे के छिलके का पाउडर एक बड़ा चम्मच और एक बड़ा चम्मच मैंने मिलाया बेसन, साथ ही उसमें मिलाया एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और उसमें मिलाया गुलाब जल। इन सबको आपको इतनी मात्रा में बना करके तैयार करना है कि वो एक बहुत अच्छा सा पेस्ट तैयार हो जाए और उसे 20 से 25 मिनट के लिए अपने चेहरे पे लगाना है। आपको याद रखना है, अपनी आंखों के नीचे आपको इसे नहीं लगाना है, क्योंकि आंखों के नीचे की त्वचा बहुत ही सॉफ्ट होती है। उसे लगाने के बाद 20 मिनट के बाद आप क्या करो, हल्के हाथों से पानी से इसे भिंगा लो और धीरे-धीरे रब करते हुए अपने स्किन से इसे फिर आप इसको छुड़ाओ। तो उससे क्या होगा कि आपके स्किन में जो भी डेड सेल्स हैं वो सब निकल जाएंगे और pigmentation की समस्या बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। एक एक दिन को छोड़कर अगर आप 5 दिनों तक इस पेस्ट को लगाते हो तो आप देखोगे कि आपके pigmentation की समस्या, झाइयों की समस्या बहुत हद तक कम हो गई है। कोई भी ऐसा मैजिक नहीं होता है कि आपने कोई पेस्ट लगाया, कोई फेस पैक लगाया और एक बार में ही वह समस्या खत्म हो जाए। इसके लिए आपको कंटिन्यू फॉलो करते रहना है और जिस तरह से बताया गया है आपको यह फेस पैक लगाना है। बहुत हद तक आप देखोगे कि आपकी झाइयाँ कम हो जाएगी। आज का video आपको कैसा लगा ना गाइस, बताना मत भूलना। कमेंट करके comment section में मुझे अपने फीडबैक ज़रूर देना। अगर आपने अब तक मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लेना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अगर आपको video पसंद आता है तो लाइक भी कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ मैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट home remedies के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.